हलो दोस्त, RRC गुरूप D, पैनल अपडेट तो कम हो गया है, कली वीडियो हमने बनाये था, लेकिन कोरिजेंडम जारी है, इतना गलती कैसे हो रहा है, हलाकि इस गलती में ये भी चुपा हुआ हो सकता है, कि सेकन पैनल पे काम चल रहा हो, जिसके कारण से गलती पकड़ी जोटमेंट है, एक जगे से दूसरे जगे लोगों को भेजा जा रहा है, वो थोड़ा सा अच्छर जनक है, लेकिन चलिए इसे पैनल से तो बाहर नहीं हो रहे हैं, एक अच्छी ख़बर है, तो चलते हैं, SWR की वेबसाइट पे, तो जब यहां पे आएंगे, तो अभी के डेप्टे में अपडेट हुआ है, लिक रहा है, कि क्लिक एर व्यू टू कोरिजेंडम पैनल पार्ट वन, सब लोग इंतजार कर रहते हैं कि पार्ट टू पैनल कब आएगा, यहां पे तो पैनल वन में ही कोरिजेंडम हो रहा है, इससे पहले भी एक कोरिजेंडम हो रहा है है दोनों की बात करेंगे लेबल वन का री अलोट्मेंट हो गया है उनकी कंडिडेट का तो इसको अगर ओपेन करेंगे तो आपके पास यह लिस्ट कुल जाएगी कौन सा कोरिजेंडम वाला है तो यहां पर यह बताए जा रहा है जो कंडिडेट जो 141 कंडिडेट को पोस्ट प्रियारिटी के हिसाब से देखने से कुछ इदर उदर किया गया है जिसके पोस्ट प्रिफेंस प्रोसेस से अभी अलग अलोट कर दिया गया है जो पहले अलोट किया गया था हलाकि पहले जो पैनल एलॉट किया गया था वो website पे तो डाला ही नहीं गया था कोरिजेंडम हुआ तो उसको website पे डाला गया यानि पहले नहीं अभी data बता जा रहा है यानि पहले candidate को पता होगा या internal जो website होती है उस पे था RRC के website पे नहीं था तो चलिए यहाँ पे देखेंगे तो कई सारे candidate ओका देखें SWR की जो candidate Hospital Attendant के त्यारी कर रहा होगा उसे RWF Rail Will Faculty का Hospital Attendant अलोट कर दिया गया उसी जगह कई का है किसी को तो Hospital Attendant से Assistant in Telecom signal भेज दिया गया किसी को TRD से Assistant in Store Depot कर दिया गया किसी के बहुत सारा देखिएगा तो यह किसी का Store है तो Oversop कर दिया गया यानि candidate जो 33 से अभी तक लंबा दिन हो गया था 33 दिन 2023 से आज है माल लिजे आज तो 24 है लेकिन आप वेबसाइट पर अपड़ोट होगा है दिले से तो इतने दिनों में तो बहुत लंबा टाइम हो जाता है candidate का एक मन्त लगबग गुजार रहा था सभी का लगबग यह चेंज हो गया है maximum लोगों का चेंज होके बहुत सारा यह 141 कंडिडियों का चेंज हुआ है हलाकि department ही चेव हुआ है लेकिन फिर भी कहेंगे कि एक तरीके के अच्छा न्यूज नहीं है उसके अलावाद जो एक और कोरिजेंडम आया था उसमें तो candidate को पहले पैनल में कितने कर दिया था बहुत सारे candidate को जिसमें कोरिजेंडम वो था जिसमें पैनल पार्ट वन का जो आया था उसी को यानि हम पैनल टू धूंड रहे हैं यहां कोरिजेंडम पैनल वन का ही हो रहा है यहां पे क्या कोरिजेंडम था कि केटाइगरी नमर दस का ट्रेक मेसीन में जो लोग ऐलोट हो गये थे उनकी पूरा पैनल से नाम ही हटा दिया था यह भी एक अपडेट था तो कुल मिला कि यहां पे अगर बहुत छोटा पैनल आया था हुबली में अभी तक का यानि 1070 लोगों का ही पैनल आया है गरान टोटल में उसमें से भी 141 का एररे हो गया और पहले 1100 कुछ आया था चो 10 नंबर ट्रेक मसीन वाले का भी 89 या कुछ लोग थे मुझे याद नहीं है थोड़ा 89 या 90 लोग कुछ है से वेकेंसी में उनको निकाल दिया था यानि अगर एरर परसेंटेज देखें तो 11.500 कंडिडेटों में 11.500 माली ये कंडिडेटों में एरर परसेंटेज अगर कहें 149 और 89 या 90 यानि सिधा सिधा के 141 और 90 यानि 300 कंडिडेट का हो रहा है यानि एरर परसेंटेज बहुत बड़ा है जो इतना नहीं होनी चाहिए रिजल्ट बनाते वक्त क्योंकि ये पार्शिल रिजल्ट बनती है तो ये ज़्यादा दिकत आती है एक बार रिजल्ट बनता तो इतनी प्रोलम नहीं आती उमीद है कि कंडिडेट के साथ किसी के साथ जिलतना हो हर कंडिडेट को सही से ट्रीट किया जाए हलाकि टाइम थोड़ा लग जाए लेकिन कंसेब लोगों को ऐसा नदर्द कर जाए कि पारले डिवीजेन एलाट फिर बाहर अभी तो डिवीजेन चेंज हुआ है थोड़ा कम अपसोस होगा लेकिन बाहर होने पर बहुत दिकत होती है थैंक्यू